हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। हम लेकर उपस्थित हैं कक्षा 10 के एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली 10.2 और ये लास्ट क्वेश्चन है, 10.2 का लास्ट क्वेश्चन है, चैप्टर 10 का लास्ट क्वेश्चन है, वृत्त वाले चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद आपका अगला 11 नंबर चैप्टर शुरू होगा जिसका नाम है रचनाएं। ठीक है, तो कंस्ट्रक्शन वाला चैप्टर खत्म हम लोग स्टार्ट करेंगे इस क्वेश्चन के बाद में। ठीक है साथियों, क्वेश्चन स्क्रीन पे देखिए, प्रश्न में क्या कह रहा है। कह रहा है कि सिद्ध कीजिए वृत्त के परिगत बनी चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं केंद्र पर संपूरक कोण बनाती हैं, अंतरित करती हैं। यानी जो ये सर्कल है इसके जो चारों तरफ ये आपको चतुर्भुज दिख रहा है ए बी सी डी, समझ रहे हो ना। कह रहा है कि ये सर्कल केंद्र पर यानी सेंटर पर अगर हम इसे ओ मान लें तो इस पर 360 अंश का कोण बना रहा है, ये हमें प्रूव करना है। समझ रहे हो ना। सबसे पहले इसमें हम एक कंस्ट्रक्शन करेंगे साथियों, एक कंस्ट्रक्शन करेंगे, वो क्या है अब देखो यहाँ समझो, ओ ए इसको ऐसे मिलाएंगे और ओ सी मिलाएंगे, ठीक है, ये ऐसे ओ डी और ये ओ बी मिलाएंगे। एक कंस्ट्रक्शन तो ये करेंगे और तत्पश्चात इसमें हम एक कंस्ट्रक्शन और करेंगे, वो कौन सा करेंगे पता है आपको? ये आ, इनका नाम मान लेते हैं हम पी क्यू आर एस रख देंगे। ये ये मान लो पी हो गया, ये मान लो आपका क्यू हो गया और ये आपका क्या हो गया, आर हो गया, यानी ओ आर और ये यस हो गया। तो ये क्या है, कंस्ट्रक्शन का पार्ट है, रचना का भाग है। ठीक है, समझ रहे हो ना। अब यहाँ पे आप लिखेंगे गिवन, गिवन मतलब दिया है, लिखिए फटाफट, दिया है, लिख लीजिए दिया है। क्या क्या दिया है लिखिए। ए बी सी डी एक चतुर्भुज है, जो दिया है उसको मैंने लिख दिया, ठीक है, गिवन लिख दीजिए आप लोग भी। ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जो वृत्त के केंद्र को बिंदुओं पी क्यू आर तथा एस पर स्पर्श कर रहा है, यानी इंटरसेक्ट कर रहा है ना, यही तो बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसे भाई इंग्लिश में क्या बोलते हैं बताना। हम्म अब लिखेंगे साथियों कंस्ट्रक्शन, जो कंस्ट्रक्शन अभी मैंने आपको बता के किया है उसको लिखेंगे यहाँ पे। कंस्ट्रक्शन में आप लोग फट से लिखिए जो मैंने अभी बताया था वही। सबसे पहले हमने क्या किया था साथियों, इसमें ओ ए को मिलाया था, फिर ओ सी को मिलाया था, ओ बी को मिलाया था, ओ डी को मिलाया था। इतना करने के बाद ओ पी, हाँ, ओ क्यू, ओ आर और ओ एस को मिलाया था, वो मैंने लिख दिया। ये कंस्ट्रक्शन का पार्ट था, रचना का। ठीक है, अब साथियों मेन बचा है प्रूफ। प्रूफ यानी उत्पत्ति, जो मेन करना है, इसे आप लिख लीजिए। मैं क्वेश्चन हटाता हूँ, उसके बाद फिर हम इसमें उत्पत्ति वाला हिस्सा मिलाएंगे, आपको दिखाएंगे प्रूफ। हाँ, लिख लीजिए, ये मेन पार्ट है, इसी को हमें करना है। ध्यान दीजिए इसमें त्रिभुज पी क्यू एस में, ध्यान देना, पी क्यू और एस, लेकिन अजीब सा नहीं लग रहा आपको ये? हाँ, ये तो बन ही नहीं रहा है, पी ओ एस बन रहा है ना रियल में, पी ओ एस, ध्यान दीजिए पी ओ एस, इस त्रिभुज में देखना पी ओ एस में ध्यान देना, ठीक है। लिखिए त्रिभुज पी ओ एस में साथियों, यहाँ पर अगर आप ध्यान दो तो जो एंगल ए है वो एंगल बी के बराबर है। आप कहोगे एंगल ए और एंगल बी कहाँ है, आओ देखो, इनमें दो कोण आपको दिख रहे हैं, इनको मान लो कि ये कोण नंबर ए है और ये कोण नंबर बी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि एंगल ए एंगल बी के बराबर है। बराबर क्यों है, ब्रैकेट में लिखिए ओ ए एस ओ पी को समद्विभाजित कर रही है। लिखिए ओ ए एस ओ पी को समद्विभाजित यानी बिसेक्ट कर रही है, है ना, बताओ कर रही कि नहीं। जो ओ ए है वो इसे क्या कर रही, समद्विभाजित कर रही। भाई सिंपल सी बात है, कोई त्रिभुज है अगर उसकी कोई बीच में माध्यिका आप खींच दोगे तो त्रिभुज को दो भाग में बांटती है ना, तो इसलिए क्या होगा, अगर दो भाग में बांट रही है कोई त्रिभुज है तो दो बराबर बराबर भाग में बंट जाएगा, इसलिए दोनों त्रिभुज क्या होगा, इक्वल हो जाएगा। नीचे लिखिए इसी तरह, इसी तरह, इसी तरह से साथियों ले लीजिए त्रिभुज पी ओ क्यू में, लिखिए त्रिभुज पी ओ क्यू में, ध्यान देना आप, पी ओ क्यू में, इसमें भी ओ बी इसको बिसेक्ट कर रही है, तो इनमें हम अगर दो कोण मान लें, एक सी और एक डी, ध्यान देना इसको सी मान लिया, इसको डी मान लिया, तो ये कोण सी कोण डी के बराबर होगा। इसमें भी वही रीजन हो जाएगा सेम टू सेम, आप लिख सकते हैं angle C equal angle D, ठीक है, रीजन लिख लीजिए वही, क्योंकि ओ बी जो है वो त्रिभुज पी ओ क्यू को दो बराबर बराबर पार्ट में डिवाइड कर रही है। इतना लिखिए, ये दो त्रिभुज में हो गया, अभी दो त्रिभुज और बचे हैं, इनको भी ले लें फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए लिखिए। अब मैं ऊपर वाला हिस्सा मिटा दूंगा, नीचे वाला छोड़कर, स्क्रीनशॉट ले लो। जैसे मैंने इधर दो किया था वैसे ऊपर भी हम दोनों त्रिभुज में कर लेंगे, मैंने लिख दिया है, ठीक है। त्रिभुज क्यू ओ आर में ई एंगल एफ के बराबर है, इसी तरह आर ओ एस में एंगल जी एंगल एच के बराबर है। ये सभी एंगल हैं। आप देखो तो इनको चारों तरफ से ऐसे घेर लिया गया, यानी 360 का बन रहा है ना। अब साथियों ये सभी एक एक इक्वेशन बनते गए, याद रखना। हम्म, ये पहला इक्वेशन आपका बना पहला, ये आपका दूसरा इक्वेशन बना था जो लिखना था ब्रैकेट में लिख लेना, ये आपका तीसरा इक्वेशन बना और ये चौथा इक्वेशन बना, ये चार समीकरण बन गए, ठीक है। अब नीचे लिखिए समीकरण एक धन समीकरण दो धन समीकरण तीन धन समीकरण चार को जोड़ने पर, ऐसे ऐसे, ठीक है, ये धन समीकरण चार, सभी को एक में क्या करना है, ऐड कर लेना है। चलो ऐड करते हैं। कहने का ये तात्पर्य है कि चारों तरफ के जितने भी कोण हैं सबको एक में जोड़ लेंगे, ठीक है। तो अब लिखो एंगल ए धन एंगल बी धन एंगल सी धन एंगल डी धन एंगल ई धन एंगल एफ धन एंगल जी धन एंगल एच। ये आठों कोण चारों तरफ से जुड़ जाएंगे। आपको बहुत अच्छे से चारों समीकरण में दिख रहा होगा। हम्म, इंग्लिश मीडियम वाले इसे लिख सकते हैं ओ डी बिसेक्ट कोण आर ओ एस, ठीक है, कौन से लास्ट वाले में। हम्म, चलिए अब क्या करेंगे साथियों, उनको जोड़ेंगे। हमें पता है कि ए, आ, यहाँ स्टार्टिंग में देखो ए जो है बी के बराबर है, ये तुम्हें पता है ना, ए बी के बराबर है, तो हम ए की जगह पे बी लिख सकते हैं, यानी angle B plus angle B कर सकते हैं इसे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। Plus angle C angle D के बराबर है। इक्वेशन नंबर अगर सेकंड आप देखो तो सी जो है वो डी के बराबर है, तो बेटा अगर सी डी के बराबर है तो इसे हम सी को सी के बराबर कर सकते हैं, हाँ डी को भी, तो एंगल सी ऐसे लिख लेंगे, देन एंगल डी को भी एंगल सी लिख देंगे। आप समझते चलना। इक्वेशन नंबर तीन में देखो ई एफ के बराबर है, ई क्या है, एफ के बराबर है, तो हम एंगल ई को क्या करेंगे, एफ कर देंगे, धन एफ को एफ ही रहने देंगे। अभी ऐसा क्यों कर रहे हैं, लास्ट में दिखाएंगे लॉजिक, क्योंकि हमें करना ऐसे कुछ है, नहीं तो आप कहोगे कि हम ए को ए को जो बी मान सकते हैं तो बी को ए भी तो मान सकते हैं, इन दोनों को ए भी लिख सकते थे, लेकिन बी कुछ उद्देश्य से बनाया गया है, ठीक है। तो एंगल एफ हो गया। इसी तरह से अगर आगे बढ़े हम तो साथियों इसमें जी और जी को ले लेंगे, एंगल जी और एच को भी एंगल जी लिख देंगे। अब इन सबको जोड़ लेंगे। देखो समझते चलो आगे, करना क्या है हमें, लाना क्या है हमें, इन चारों तरफ के जो त्रिभुज हैं, मतलब सेंटर पे जो बन रहा है उसे 360 प्रूव करना है, है ना। चलिए आप सबको पता है अगर मैंने इन सबको जोड़ा है तो त्रिभुज चतुर्भुज के जो चारों कोण होते हैं उनका योगफल 180 अंश होता है, ओ सॉरी 360, 360 होता है, आप सबको पता है। तो इन सबको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टू बी और ये टू सी, हाँ एंगल लगा दो सब में भाई, आ, angle two B angle two C angle two F plus angle two G, हाँ एंगल टू जी, ठीक है, इक्वल क्या हो जाएगा 360। अब कोई दिक्कत होगी तो बताना। 360 ये इसमें थोड़ा गड़बड़ लिखा गया है। आ, साथ ही मेरे जब इन कोणों को जोड़ा जाता है ना तो ये दो पहले लिखा जाता है, मतलब गिनती ऐसे लिखा जाता है, ऐसे ये सही है, ये सही है, वो तरीका गलत है, तो थोड़ा समझना है यहाँ पे। देखो मैंने उसे क्लियर कर दिया है, अब टेंशन नहीं लेना है, आपका सारा काम हो चुका है यहाँ पे। अब यहाँ पर हम दो कॉमन ले लेंगे साथियों, तो बचेगा ब्रैकेट में बी धन सी धन एफ और धन जी, ये एंगल सब में लगा देना, बराबर 360। यहाँ पर अगर आप ध्यान दोगे तो आपको कुछ और मिलेगा, वो क्या है, एंगल बी धन एंगल सी धन एंगल एफ धन एंगल जी इक्वल 360 बटा दो।
क्यों? क्योंकि दो जो इधर गुणा में उधर जाएगा भाग में हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर ध्यान दीजिए तो आपको क्या मिल रहा है, बी सी, देखो यहाँ से B C D E, B C के बाद क्या मिल रहा है, एफ जी ना, एफ जी, और ये कितना हो जा रहा है, 180 हो रहा है फाइनल में, समझो। देखो मैं आपको इसका थोड़ा मतलब समझाता हूँ डीपली, तब समझ में आएगा। देखिए साथियों, ये एंगल बी सी और एफ जी बन रहा है ना, अगर हम बी सी को लेंगे तो ये क्या बन रहा है, ए ओ बी, ए ओ बी बन रहा है ना। और आपका अगर एफ जी को ले लिया जाए, एफ और जी, तो एफ और जी को अगर हम लेंगे तो ये दोनों थोड़ा सा कुछ गड़बड़ लग रहा है क्या आपको? जरा ध्यान से देखो पहले तो भाई, कुछ अलग अलग लग रहा है, गड़बड़ नहीं है, सही है, जैसे दिया था वैसे ही है। साथियों जो एफ जी है वो देखो ये कोण बना रहा है, D O C, D O C ना, यानी ये त्रिकोणा बीच वाला जो है, दोनों कोण क्या है, सप्लीमेंट्री है ना एक दूसरे के, सप्लीमेंट्री है ना, बोलो है कि नहीं भाई, ये बराबर 180 है। तो यहाँ पर हम ऐसे भी इसे लिख सकता हूँ, त्रिभुज ए ओ बी धन ये त्रिभुज सॉरी कोण डी ओ सी इक्वल 180 अंश। और यही हमें क्या करना था, प्रूव करना था, यही हमें प्रूव करके लाना था। आप समझ गए होंगे, क्योंकि बी धन सी जो है वो ए ओ बी के बराबर है और एफ और जी डी ओ सी के बराबर है। नीचे लिख लीजिए, चूंकि ए ओ बी और डी ओ सी सप्लीमेंट्री हैं, नीचे लिखिए, चूंकि ए ओ बी और डी ओ सी सप्लीमेंट्री हैं यानी संपूरक हैं, तो बस यही तो प्रूव करना था। नीचे नहीं दिख रहा, मैं दिखा देता हूँ, अभी टेंशन मत लीजिए आप एक भी पैसे का, दिखा देता हूँ। चलो भाई आ, दिखा दो, नीचे टैक्स हटा के, येलो टैक्स हट गया, दिखा साथियों, हल हो गया। कोई डाउट है तो कमेंट करके बता देना। नीचे क्या लिखा है बता देता हूँ एक बार, ए ओ बी बराबर डी ओ सी इक्वल एक सौ अस्सी है, ठीक है। ये चीज़ मैं यहाँ भी लिख दे रहा हूँ, आप यहाँ भी लिख लीजिए इसे, एंगल ए ओ बी धन एंगल डी ओ सी बराबर एक सौ अस्सी, ठीक है, यही फाइनल है। लिखिए इति सिद्धम, अतः सिद्ध हुआ, ये डी ओ सी है, डी फॉर डॉग, ठीक है, यही सिद्ध करना था बाबू। हम्म, समझ में आया? कोई डाउट है तो बता दीजिए, निसंकोच, आप टेंशन मत लीजिए। हो गया ना एंड? तो इस तरह से आपका ये पूरा चैप्टर खत्म हो गया। क्लास के बारे में, क्वेश्चन के बारे में आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए। अब तक आपको नीचे स्क्रीन पर नंबर दिख रहे थे, आप उस पर भी संपर्क कर सकते हैं, ठीक है साथियों। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगली क्लास में आप पढ़ेंगे अगला चैप्टर, ठीक है। बहुत जल्दी आपकी एक नई बैच भी आ रही है, आप कमेंट करके बताना अगर आपको नई बैच पढ़ना है।